नमस्कार दोस्तों, ये जो लखनऊ का Cab Driver Incident वाला केस है, इसके बारे में तो आपने सुन ही लिया होगा। ये केस आपके लिए एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से कैसे इंपॉर्टेंट है, केस के बारे में तो आपने सुन ही लिया होगा। ये जो अहमदाबाद नहरिया का चौराहा है, वहां पे एकदम से रेड लाइट हुई, एक कैब ड्राइवर जो काफी स्पीड से जा रहा था, अमूमन लखनऊ में गाड़ियां कैसे चलाई जाती हैं, जैसे ही ग्रीन लाइट होती है बहुत सारे लोग एकदम तेजी से निकालते हैं ताकि रेड लाइट होने से पहले निकल जाए। एकदम से रेड लाइट हुई, ये पर्टिकुलर कैब ड्राइवर ने गाड़ी एकदम से ब्रेक मार के रोकी। तो जो सीसीटीवी कैमरे में नजर आया वो तो ये बात नजर आई कि हाँ भाई ये जो गाड़ी है वो लड़की के बिल्कुल पास रुकी थी, जाके ऑलमोस्ट वो लड़की को टच कर गई थी। उसके बाद एकदम से ये लड़की आई, इसने कैब ड्राइवर को थप्पड़ अप्पड़ मारना शुरू कर दिया, उसका फोन वगैरह तोड़ दिया और बाद का इंसिडेंट आपने देखा है, बहुत बुरी तरह से इस लड़की ने उस लड़के को मारा, इस लड़का पलट के कुछ नहीं किया। बाद में इस लड़की ने अलग अलग न्यूज़ चैनल पे बोला है कि मुझे दौड़ा दौड़ा के इस लड़के के साथियों ने मारा, सब वहां पे जो लोग खड़े थे वो मेरे अगेंस्ट थे, सब मुझे मार रहे थे। तो ओवरऑल शायद ये लड़की ये बोलने की कोशिश कर रही है कि जो वहां पे भीड़ आसपास खड़ी थी वो इसके अगेंस्ट है। मतलब मोस्ट प्रॉब्ली अगर देखिए, वैसे तो यहाँ पे किसी को भी ये बोल देना किसकी गलती है इसकी गलती नहीं है, ये सही नहीं है। इस लड़के को 24 घंटे के लिए जेल में बंद रखा गया, इसके खिलाफ एफ I R file हुई, अब तो लड़की के खिलाफ भी एफ I R file हो रही है। तो कुल मिला के ओवरऑल यहाँ पे किसकी गलती है किसकी गलती नहीं है वो बताना काम है कोर्ट का। जब तक कोर्ट में मिलॉर्ड मिलॉर्ड नहीं होगा तब तक गलती नहीं पता चल सकती। लेकिन ओवरऑल देश में रोष है इस लड़की के अगेंस्ट में। तो प्राइमा फेसी ये नजर आ रहा है कि इस लड़की की गलती है। अब ओवरऑल इस पूरे इंसिडेंट से Feminism और वुमन एम्पावरमेंट के कंसेप्ट की तरफ हमारा ध्यान जाता है। तीन चार Feminism और वुमन एम्पावरमेंट से रिलेटेड मैं शब्दों को आपको यहाँ पे बताना चाहता हूं। पहला शब्द है फीमेल शॉविनिस्ट। फीमेल शॉविनिस्ट क्या होता है? हो सकता है इस प्रकार के शब्द आपको कहीं एग्जाम में दिख जाए, और अगर आपको नहीं भी दिखते तो आप कोट कर सकते हो इनको। फीमेल शॉविनिस्ट क्या होता है? It is a woman who disrespects और behaves condescendingly towards men because she believes that men are inferior to women. तो देखिए, वुमेन एम्पावरमेंट और वुमेन इक्वालिटी का कंसेप्ट क्या है कि एक सोसाइटी में women are equal to men. अगर वहां पे अगर एक वुमेन अपने आप को मेन से सुपीरियर समझने लगेगी तो वुमेन सुपीरियॉरिटी हो जाएगी। और एक मोमेंट ऐसा आ जाए कि वुमेन अपने सामने मैन को कुछ समझे ही ना, जिस प्रकार से यहाँ पे इस लड़की ने पकड़ के इस आदमी को थप्पड़ ही थप्पड़ मारने शुरू हुए, तो आप कह सकते हो कि this is a sort of female chauvinistic attitude. Female chauvinistic attitude का क्या बोलना है कि भाई देखिए, मेन हमेशा औरतों के अगेंस्ट अत्याचार करते हैं, तो इसीलिए हम किसी भी हिसाब से इंफीरियर नहीं है और अपनी सुपीरियॉरिटी को दिखाने के लिए हम यहाँ पे एक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मेन के प्रति हेट वाला एलिमेंट निकल के आ जाता है, तो उसको आप थोड़ा बहुत Female Chauvinism के साथ जोड़ सकते हो। एक तो ये टर्म यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर ओवरऑल अगर आप थ्योरी की बात करो, वैसे तो Feminism के कंसेप्ट पे, Feminism मतलब एक फीमेल की आइडेंटिटी के बारे में अगर बात की जाए तो ओवरऑल इसके लिए बहुत सारी थ्योरीज एग्जिस्टेंट है पूरी दुनिया में। बट Feminism की तीन मेन थ्योरीज मानी जाती हैं। एक है radicalfeminism, एक है socialisticfeminism, तीसरी है culturalfeminism.
रेडिकलिस्टिक Feminism सबसे हाई लेवल का Feminism है, वो इम्प्रैक्टिकल सा Feminism है। रेडिकलिस्टिक Feminism में जो लेडीज हैं वो क्या बोलती हैं कि किसी भी प्रकार की जेंडर इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। मतलब उनका ये बोलना है कि अगर एक औरत प्रेग्नेंट भी होती है तो इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बनाओ कि उसका बच्चा उसके पेट के बाहर बड़ा हो। मतलब एक लेडी को बच्चा बड़ा करने के लिए ऑफिस छोड़ने की जरूरत ना पड़े, मैटरनिटी लीव लेने की जरूरत ना पड़े। तो इस लिमिट पे चला जाता है आपका रेडिकल Feminism. तो एक रेडिकल Feminism की अवधारणा हो गई, एक socialisticfeminism की अवधारणा हो गई। socialisticfeminism क्या बोलता है कि एक कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में जो मेन है वो कैपिटलिज्म के सिस्टम को उन्होंने इस प्रकार से ऑर्गेनाइज करके रखा गया कि वो स्टेटस को को सपोर्ट करता है, और स्टेटस को में मेन डोमिनेंट पोजीशन पे है और वुमेन इंफीरियर पोजीशन में। तो socialisticfeminism में वुमेन का मानना है कि ओवरऑल वुमेन की हालात तब तक नहीं बदले जा सकते जब तक कैपिटलिस्टिक सोसाइटी से हम सोशलिस्टिक सोसाइटी में ना चले जाएं। और जब हम सोशलिस्टिक सोसाइटी में चले जाएंगे तो सरकार इस बात को इंश्योर करेगी तो मैन और वुमेन बराबर है, वहां पे सरकार में भी इक्वल अमाउंट ऑफ वुमेन होगी या फिर वुमेन ज्यादा होंगी। तो ये socialisticfeminism हो गया। और एक चीज होती है culturalfeminism। culturalfeminism क्या है कि हमारी कल्चर में, हमारी सोसाइटी में जो कुछ भी एग्जिस्टेंट है, जो कुछ भी टेबूज है, वो मेन के बनाए हुए हैं, और उन टेबूज को तोड़ने के लिए हमारे कल्चर को तोड़ने की जरूरत पड़ेगी। तो ये culturalfeminism होता है। इसमें सबसे डेंजरस फॉर्म निकल के आता है आपका रेडिकलिस्टिक Feminism. लेकिन ये जो यहाँ पे हो रहा है, अगर प्राइमा फेसी सही निकल के आता है और उस लड़की की गलती है, तो this comes under the category of female chauvinism, जहां पे आप इक्वालिटी की बात नहीं कर रहे हो, जहां पे आप सुपीरियरिटी की बात कर रहे हो, और सुपीरियरिटी में भी आप वायलेंट सुपीरियरिटी कर रहे हो, मतलब सामने वाले ने गलती की तो पकड़ के उसको मारना शुरू कर दो। इस प्रकार की चीजें जब मेन करते हैं तो उसको डोमेस्टिक वायलेंस से जोड़ा जाता है कि एक मैन घर में अपनी वाइफ को मार रहा है, दारू पी के मार रहा है, तो वो आप कह सकते हो कि मेल शॉविनिज्म हो जाएगा। और उसका उल्टा क्या होगा, Female Chauvinism. यहाँ पे एकदम से कैब ड्राइवर ने रोका, उससे ओवर स्पीडिंग हुई थी ऐसा लगा मुझे, बिल्कुल ही उस लड़की के मतलब टांग के पास वो गाड़ी रखी है, ऑलमोस्ट लड़की लड़ते लड़ते बच गई, लेकिन लड़ी नहीं थी, लेकिन उसने तुरंत फोन तोड़ा और उस लड़की को मारना शुरू कर दिया, ठीक है, without any talk, without anything. और उसके बाद भी शुरुआत में थोड़ा बहुत लड़की का फेवर किया गया, पुलिस के द्वारा एफआईआर वगैरह फाइल नहीं की गई, लड़के के खिलाफ फायर की गई। तो ये आप कह सकते हो this is a classic case of female chauvinism. अगर प्राइमा फेसी जो कुछ भी दिख रहा है तो ये सही है। तो ये कुछ ओवरऑल फीमेल एम्पावरमेंट और वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड टर्म्स थे जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किए। मुझे लगा कि हो सकता है ये टर्म्स आप कहीं पे यूज कर सको। Thank you for watching, have a great day.